दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Techno Sha Vlog में। तो दोस्तों आज की ये जो वीडियो है, इस video में हम लेके आए हैं पाई प्रोजेक्ट की तरफ से कुछ बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट्स निकल के आ रही हैं। उन सभी अपडेट्स के कौन-कौन से टॉपिक है, उन सभी टॉपिक्स को हम इसी video में कवर करेंगे। तो टॉपिक्स होंगे आपके KYC से रिलेटेड। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके पास KYC का स्लॉट जो है अभी तक नहीं पहुंच पाया है। तो जिनके पास नहीं पहुंच पाया उन लोगों को क्या करना चाहिए, तो उनके मोबाइल में क्या ऐसा सिस्टम है जिसकी वजह से उनके पास KYC का स्लॉट आ जाएगा। और वहीं साथ ही साथ इनके माइनिंग रेट के बारे में भी हम बात करेंगे। इस समय प्रेजेंट टाइम में इनका जो माइनिंग का जो रेट है वो क्या है और कैसे आप उस रेट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। और वहीं साथ ही साथ इनकी तरफ से जो है वाइट पेपर को लेके भी कुछ कहा गया है, क्या कहा गया है उसके बारे में हम आगे जानेंगे। और अमेज़न पे आप जो है, अगर आप अमेज़न पे जो है कोई भी प्रोडक्ट मंगाते हैं तो उस पर पाई एक्सेप्ट होगी, कुछ यूज़र्स का ऐसा कहना है। तो क्या ये बात सच है, इसकी तहकीकात हम आगे करेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा। और हाँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और हाँ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, हमने जो खोला हुआ है वो इंटरफेस है pi network का। आप लोग भी जानते होंगे अगर आप लोग इसमें माइनिंग कर रहे होंगे। अगर आप लोगों ने इसमें माइनिंग अभी तक स्टार्ट नहीं करी है तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए इसमें माइनिंग कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन अर्न करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी मेननेट के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया और इसकी माइनिंग जो है वो चालू है। कब तक की माइनिंग चालू रहेगी इसके बारे में भी अभी कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है कि कितने साल तक आप इसमें कॉइन माइन कर सकते हैं। तो अभी ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के पास चांस है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन को अर्न कर लीजिए। और अर्न करने का जो तरीका है उसके लिए सबसे पहले तो आपको जो है इसमें एप्लीकेशन को जो है लोड करना पड़ेगा, उसके बाद इसमें अकाउंट बनाना पड़ेगा। अकाउंट बनाने के बाद आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपना लिंक जो है वो रेफ़र करना पड़ेगा। और रेफ़र करने के बाद अगर वो लोग एक्टिव रहते हैं तो आपका जो माइनिंग का जो रेट है वो इंक्रीज़ होना ही होना है। और वहीं दोस्तों उन लोगों को भी मैं बता दूं कि जिन लोगों ने सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं, जो माइनिंग कर रहे हैं और उनकी KYC कंप्लीट हो गई है, तो उन लोगों का क्या करना चाहिए, उन लोगों का अपना जो चेकलिस्ट है उसको कंप्लीट कर लेना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि चेकलिस्ट कैसे कंप्लीट होगा आपको मैं दिखाने जा रहा हूं, तो आप लोग गौर से देखिएगा, ठीक है। अब ये जो यहाँ पे जो थ्री लाइन जो दिख रही है, यहीं पे आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। तो इस चेकलिस्ट को आपको कंप्लीट करना ज़रूरी है मेननेट के आने से पहले पहले। अगर आप नहीं करेंगे तो आपके जो कॉइन है वो माइग्रेट नहीं हो पाएंगे, ठीक है, आपकी मेहनत हो जाएगी बेकार। तो यहाँ पे थ्री लाइन पे हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो मेननेट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे दिख जाएंगी। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सारी चीज़ें अनवेरीफाइड बैलेंस, ट्रांसफरेबल, माइग्रेटेड।
Unverified balance, transferable balance, migrate to mainnet. अब जो चेकलिस्ट की जो बात कर रहे थे वो ये चेकलिस्ट की बात कर रहे थे दोस्तों। अब वहीं आपको नीचे बता दूं, यहाँ पे जो है रेट है configure lockup rate, increase transferable balance, new whitepaper chapter, ठीक है। अब हम आपको बताने जा रहे हैं मेनेट चेकलिस्ट कैसी दिखती है अगर वो कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पे हम लोगों को सिंपल सा क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डाउनलोड पाई ब्राउज़र ऐप, ये भी कंप्लीटेड है, आपका भी होना चाहिए। Create a Pi wallet completed, इसको भी आपको कंप्लीट करना है। कंफर्म योर पाई वॉलेट, इसको कंफर्म कर लेना है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कंप्लीट है। Okay, commit to lockup configuration, इसको भी आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। ये फोर स्टेप हो गया। अब यहाँ पे सबमिट योर KYC एप्लीकेशन, इसको भी कंफर्म होना चाहिए, यहाँ पे कंप्लीट है ये भी। फाइव स्टेप नंबर सिक्स पे आ जाता है wait for KYC result. KYC का जो रिजल्ट है वो भी हमारा कंप्लीट हो गया, सक्सेस हो चुकी है, कोई भी पेंडिंग में नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और नंबर सेवन पे जो स्टेप आता है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे sign acknowledgement to receive completed tokens, यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई। और यहाँ पे आप जो देख पा रहे होंगे माइग्रेट टू मैनेट वाला जो लास्ट स्टेप होता है माइग्रेट टू मैनेट, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्टेटस जो है इसका भी कंप्लीट है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप इसमें माइनिंग कर रहे हैं और आपने इसमें टाइम दिया हुआ है तो आपको ये सारी चीज़ें पहले से ही कंप्लीट कर लेनी है, क्योंकि बहुत ही जल्द इस तरीके की गलती आप लोगों को दोस्तों बिल्कुल भी नहीं करना है कि आपके पास कोई चीज़ कंप्लीट ना हो। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले से ही कंप्लीट कर लेनी है, क्योंकि इन सब में थोड़ा सा टाइम लगता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे you will automatically added to the migration queue if you have finished one to seven step, यानी कि आपको जो है ये माइग्रेट टू मैनेट वाला जो स्टेप है लास्ट स्टेप, इसको जब भी पूरा होगा जब आपका जो वन टू सेवन वाले जो स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे आपका जो कॉन्फ़िगर लॉकअप रेट है, इस लॉकअप रेट से भी आप अपनी जो है इन माइनिंग की जो रेट है उसको बूस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लॉकअप परसेंटेज यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे लॉकअप ड्यूरेशन के बारे में बताया गया है। यहाँ पे हमने तीन साल के लिए जो है लॉकअप किया हुआ था नब्बे परसेंट कॉइन, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है इसको भी जो है लॉक करके अपनी जो माइनिंग का जो रेट है उसको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इनके जो वाइट पेपर को लेके और जो KYC का स्लॉट जिन लोगों के पास नहीं आया है वो भी परेशान है, तो उन लोगों को क्या करना चाहिए, किस वजह से KYC का स्लॉट नहीं आ, आ पा रहा है, तो उसकी वजह जानने की कोशिश करते हैं, क्या वजह बताई गई है। तो दोस्तों जैसा कि इनकी तरफ से अपडेट दी गई है to answer by about KYC, you are not getting a KYC invite this system, यानी कि आपके सिस्टम में अगर जो KYC नहीं आ रही है तो may have marked you as a user associated in the past with too many fake accounts और अदर पॉलिसी वॉल्यूशन, यानी कि इनकी तरफ से ये बताने की कोशिश की गई है कि अगर आपके पास KYC का स्लॉट नहीं आ रहा है तो वो इस वजह से नहीं आ रहा है कि आपने पास्ट में हो सकता हो कभी जो है दो अकाउंट बनाए हों, हो सकता है और उसमें की जानकारी आपके पास ना हो, और हो सकता हो आपने कुछ अदर पॉलिसी जो होती है, पॉलिसी के ख़िलाफ़ आपने कोई काम किया हो, इस वजह से आपके पास KYC का स्लॉट ना आ रहा हो। वैसे अगर इन दोनों कंडीशन में आप नहीं आते हैं तो आपके पास KYC का स्लॉट आ चुका होगा। अगर ये आपने अकाउंट बनाया होगा या कोई भी पॉलिसी ऐसी होगी, कोई रूल्स इनकी तरफ से बनाया गया होगा जिसके हिसाब से आप जो है खरे नहीं उतरे होंगे, आपने उसको विपरीत काम किया होगा, तो इस वजह से आपकी जो KYC का जो स्लॉट है वो बैन कर दिया गया है। तो इस चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगर आपके अकाउंट में एक की बजाय दो अकाउंट है तो आप एक ही अकाउंट रखिएगा जिसकी नॉलेज आपके पास हो। सिर्फ यही दो वजह हैं जिनकी वजह से KYC का स्लॉट जिन लोगों के पास नहीं आ पाया है उनको यही चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी, ठीक है। Unfortunately those case are postponed to be reviewed later because we want to do we want to do it very carefully, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे थर्ड में क्या बताया गया, we are prioritising getting people who have already submit KYC to get fully reviewed and verified first. Thank you for understanding, patience and best regards. यहाँ पे उन लोगों के लिए बताया गया है जिन लोगों की जो KYC जो है सक्सेसफुली और सबमिट हो चुकी है और उनका जो है वेरिफिकेशन फुल हो चुका है, ये उनके बारे में बताया गया है। और दोस्तों जिन लोगों के पास KYC का स्लॉट नहीं आ पाया है तो उन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है अगर वो इस कंडीशन के अंतर्गत नहीं आते हैं तो। आज नहीं तो कल आ जाएगा। लगभग लगभग आज के टाइम में सभी के, के पास KYC के स्लॉट पहुंच चुके हैं और सभी लोगों ने KYC को कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे नीचे अगर स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पे एक यूज़र्स ने बताया हुआ है I have been mining since 2019, यानी कि 2019 से बंदा माइन कर रहा है। No fake account, no public violation, yet I am not getting a KYC invite. यानी कि जो कंडीशन इनकी तरफ से बताई गई है उस कंडीशन के हिसाब से इन्होंने कुछ भी नहीं किए, उसके बावजूद भी इनके पास KYC का इन्विटेशन नहीं आया है। तो आ जाएगा, उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अदर यूज़र्स ने क्या बताया, keep mining soon you will get an invitation, old pioneers are receiving. यानी कि बहुत जल्द जो है जितने भी ओल्ड पायनियर्स हैं उनके पास KYC का इनविटेशन आ जाएगा। यानी कि एक चीज़ और आपको बता दूं, जो जितने ज़्यादा पुराने जो पायनियर्स हैं, जो पहले से माइनिंग कर रहे हैं 3 4 5 सालों से, उनके पास KYC का स्लॉट देरी से आ रहा है। इस चीज़ का दोस्तों ध्यान दीजिएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इनके वाइट पेपर के बारे में क्या बताया गया इनकी तरफ से। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे वाइट पेपर के बारे में इनकी तरफ से जो अपडेट दी गई है वो ये है, new white paper will be available in October. यानी कि अक्टूबर के महीने में आपको न्यू वाइट पेपर देखने को मिल जाएगा। कब मिलेगा इसकी कोई डेट फिक्स नहीं करी गई है। और वहीं दोस्तों हम इनके माइनिंग रेट की बात कर लेते हैं आज की डेट में, क्योंकि जो है अक्टूबर के महीने में इनकी जो माइनिंग का जो रेट है वो कम हुआ है। Base mining rate has dropped from 0.01 to 0.009।
A drop by 5.6% this month as compared to last month by one point six four one point four six percent, यानी कि इसमें कुछ कमी आई है। Has your mining rate greatly reduced, यानी कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो एग्जैक्ट वैल्यू जो आप आज की डेट में अगर आप माइन कर रहे हैं बिना किसी रेफर के, तो आपका जो माइनिंग रेट है वो ये हो गया zero point double zero nine. अब दोस्तों आप यूँ मान लीजिए तीन से चार दिन में अगर आप बिना रेफ़र के जो है माइनिंग करते हैं तो बिना रेफ़र के आप तीन से चार दिन में ही एक पाई अर्न कर पाएंगे। वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों अमेज़न के बारे में, क्या अमेज़न जो है पाई को एक्सेप्ट कर रहा है, इसके बारे में क्या राय दी गई है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, एक यूज़र है उसने क्या बताया, my opinion is that in October 2023 Amazon will accept Pi. से जो है अक्टूबर 2023 में जो है अमेजन जो है वो पाई को एक्सेप्ट करेगा and we can buy over the world, यानी कि इनकी तरफ से ये बताया गया है कि जो वर्ल्ड की मार्केट में पाई के थ्रू हम अमेजन का कोई भी प्रोडक्ट जो है परचेस कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। Then in March open mainnet will be launched, और मार्च में आपको मेननेट देखने को मिल जाएगा, ये इनकी तरफ से बताया गया है। हो सकता हो इसमें कुछ सच्चाई हो, इन, इन्होंने कहीं से जो है पॉइंट आउट किया हो कि जो ऐसा इनको देखने को मिला हो कि अमेज़न भी कुछ प्रोग्राम कर रहा हो कि पाई को लेने का, पाई के थ्रू जो है अपनी जो है मार्केट बनाने का, क्योंकि पाई के पास जो है इस वक्त की बात कर लें 50 मिलियंस कम्युनिटी बन चुकी है, जो कि किसी भी क्रिप्टो के मुकाबले अगर देखा जाए सबसे, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो है कोई भी बड़ी कंपनी जो है वो इस टाइप का काम कर सकती है। ठीक है, हर कंपनी यही चाहती है कि हमारा प्रॉफिट हो, और जिस कम्युनिटी के पास 50 मिलियन लोग हों तो उस कम्युनिटी के साथ हर कंपनी जुड़ना चाहेगी। तो अगर ऐसा हो जाता है तो हम लोगों के लिए बहुत अच्छी बात रहेगी कि जो है हम जो है आसानी के साथ पाई से जो है कोई भी चीज़ ख़रीद सकते हैं। ठीक है, एक बात और बताना चाहूँगा, इस समय बहुत सारे स्कैमर्स ऐसे हैं जो पाई को जो है ख़रीदने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप लोगों का ऐसा कुछ भी नहीं करना। अगर आपके पास पाई है तो आप पेशेंस रखिए, आप इसकी जितनी भी डिटेलिंग है वो आपको कॉपी में राइट डाउन करके रखना है और सेव करके रखना है। ठीक है, उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नए video में नए प्रोजेक्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।